हेले वरिवान, गिल्ज मिन्टोर दे ओफिशली यूटूब चनल ते में थोड़ा सब्दा वेलकम कर रहे हैं और उमीद कर रहे हैं तो उसे जित्थे भी होंगे ठीक ठाक होंगे जिमे के तो नों पता है कि पंजाब पटवारी मिशन 2020 जो आसी जोट चुके हैं तो नों बिल्कुल फ्री प्रिप्टेशन कराई जाएगी पर्टिकुलर साथा 90 दिन दे क्रेश कोर्स होएगा जिरिच बहुत ही खुबसूरत अपां मेंशुरेशन दे कोशन्स कवर करांगे जो प्रिवियस येर जैसे कि PS, PCL है, PPSC है या पंजाब पटवारी पेपर है, इस तो लवा पुड़ा पेपर है पहुँ सारी होड़ी एक्जाम ने, including NTPC and SSE exams दे पॉइंट ओव उनार, important होएगा और सब तो खुबसूरती दी गल एह होएगी कि तो हड़े चूं किसे इबदा भी लेवल अगर 0 है तो definitely ओव मेरे इस 90 दना दे क्रेस कोर्स नो करन तो बद हीरो बनेगा और सब तो अच्छी गले है कि बिल्कुल क्रेस कोर्स बिल्कुल फ्री होएगा, बस तुसी तुड़ा ठा देओ, शेर करन चे कोई कमी नहीं होनी चाहिए ठीक है, हर किसी कोड़े 33-44 का अरदेविच स्मार्टफोन है हर जगह सब्सक्रिप्शन होने चाहिए तकरीबन तकरीबन हर एक material content तोड़े तक प्रोपरली पहुंचेगा जे तुसी साधी ना जुड़ना चोने हो Instagram, Telegram दे links तो नो description च दे रखे हैं तो इसकार के 1000 students नो इस चाहिदा benefit मिलिया है तासी कोशिश करांगे, तो नो एदना ही जबरदस तरीके दी preparation करांगे और नाल ही तो नो content भी ऐसे भी label करके दमांगे दोस्तो बेसिक level तो करांगा और ज़रूर प्रीज सब्सक्राइब करो तो आते शेर कर दो नाल दिनार एकवरी शेर कर दो ताकि सारे students कठे हो जाने यार बहुत ही important होईगा किसे स्याने याने कहा है कि किसे भी कमनों करना है तो उस कमनों बिल्कुल जीरो तो शुरू करो ताकि हर एक नो समझ आवे थोड़े चो जिसदा भी basic अगर बहुत वीक है तो मैं उसनों भी कमाँगा कि तो अड़े basic नों भी मैं मध्या नजर रखके चलाँगा आते तो अड़े चो ओभी students होनगे जिनना दा हो सक्दे basic बहुत अच्छा होए तो अनों मैं advanced level दा भी बहुत अच्छा करा माँगा मेरे इस particular session तो बात तुसी CGL NTPC exam भी दोंगे मेरी guarantee है तो नो 100% नहीं बलकि 200% तो नो benefit होएगा मेरे इस particular session तो तो चलो वद्दे आज दे session वाल subscribe जरूर करना यार subscriptions कोई कमी नहीं होनी चाहिए ठीक है यह चीज याद रखे हो चलिए बई चलिए चलिए शाबाज very good very good very good share कर दो share करन च कोई कमी नहीं होनी चाहिए basically mensuration होंदा की है mensuration नो जो आपा पढ़िए तो आपा कह सकते है छितरफल है या परिमाप है mensuration parameter दे concept चे cover करांगे session basically है की area of any figure is the planner space occupied by it or the amount of surface मैं कह सकते है कि छितरफल किसे भी figure आकरती या किसे भी जगे दा building दा या particular किसे भी space दा सानो पुछया जान दा है ता ओस जगे नू किना के रहा गया है और like आपा ओ ही questions चेतरफल चे cover करांगे सब तो पहला है आपा cover करांगे कि साड़े कोड़े चेतरफल दे base दे आपा cover करांगे concept साड़ा triangle तो आज सिर्फ basic class होईगी basic दी बिच मैं थोनू यानि मेरा concept होएगा shortcut दे जरिए shortcut session दे नालना तो उनू साड़े concept में cover up करांगा basically triangle दी जितो तो गल कर दे triangle केंदी किनो है triangle केंदी है एक closed figure सुसी सारे प्लीस नोट कर सकते हो एक closed figure which is bounded by three side एक closed figure which is bounded by three side it is scored a triangle जिमें कि आपा कह सकते हैं पुजावांदी गिरी हुई पंद आकरती नो अपा की कहने है triangle कहने है जिदा आपा कह सकते हैं कि मेरे कोड़े पहली side केड़ी है A अते B है और दूजी side मेरे कोड़े केड़ी है B अते C है अते तीजी side मेरे कोड़े केड़ी है C अते A है मैं कहा सकते हैं कि मेरे कोड़े A particular कि यह एक के triangle है ठीक है triangle ते हजारा question बन गए समझना या ठीक है It has three side Side केड़ी सी A भी है दूसरी मेरे कोड़े BC है अते 30 मेरे कोड़े CA है It has three angle Angle A है, Angle B है अते Angle C है Each of its angle अपा A नहीं कहा सकते भी किने किने degree दे बट आपा A कह सकते है कि sum of all the angle is equal 180 degree Right, 180 degree और paper चे सानू दो तिन चीज़ां पुछियां जा सकते है जिमें कि सानू अगर इते particular concept दे अंदर गल कर दे है तो सरफ सानू area आते particular इस question दा सानू की याद होना चाहिए parameter area आते parameter और मैं तो यह भी दसांगा कि shortcut बिना सादा paper selection होना किते नहीं किते क्वाइट टाफ है क्योंकि सादे को टाइम नहीं बचेगा यह जांबी बहुत important है ठीक है अपा basically जरूर चेक कर चुके है कि triangle की है एक plane figure है जो bounded है तिन sides तो जो तिन sides तो बंद आकरती है उन्हों आपड triangle कहने है definitely एभी चीज तुसे याद रखना है कि आपड triangle नो donate कर दे है जो maximum time तक एदा करके आपड symbol आपड यूज कर दे है but in fact triangle दे विच भी सादनों कुछ चीजां याद रखने है जरूरी है जमेकी सादे कोड़ी मैं दसां कि मेरे कोड़ी कोड़ी को triangle है इस triangle दा सानों नहीं पता कि इस triangle equilateral है या iso scale है या किड़ा triangle है basically एवाडी कदी भी height नहीं होएगी triangle दी याद रखना है एवाडी height नहीं होगी height straight हों दी है हमेशा this is आपा d कह सकते है होने में आपा कह सकते है कि ad perpendicular केड़ी थी है bc थे देखो perpendicular दा मतलब की हों दा है कि बिलकुल आपा थोड़ी जी आपा हिंदी शब्दानों भी यूज करांगे जिसमें आपा lump कहने है lump ठीक है एदा करके जो अक्सर बार तुसी पढ़िया होएगा ठीक है देखो किदा अगर मैं कमा कि मेरे कोड़ी एदा एक side है इस side दा नाम एच्थी P आथी Q है और ए टोटल मेरे कोड़ी किने है 10 cm है अगर एदी विच कोई भी एदा height लही है इदा मतलब है कि इसने इन्हों दो हिस्यां चे वांड़ था 5 cm अथी 5 cm clear है तो ए वाड़ी एदी की होएगी height होएगी इस particular question दी विच आप इसनों कह साग दे है height ठीक है तुसे ए भी याद रखना है ठीक है होएगी मेरी प्यारी मेत्रो ट्रैंग्ल दे विच बेसिकली 4 टाइप होंदे है किने टाइप होंदे है 4 टाइप होंदे है वहतला होगा equilateral triangle होएगा समस्क्राइब इसने बँगा बंच्राइब सेटे एकिवियुलेटेटल ट्राइब कहना है इस नो किद्दा किद्दा इन दी रूल्स आते रेगुलेशन पूट करने पैणगे यह भी सानू जानना बहुत जरूरी है हुन एक्विलेटर ट्राइंगल दे विच दो चीजा याद रखनी है तुसीं इक्विलेटर ट्राइंगल दे अंदर थो नो की पुछा जा सकता है यह भी जानना बहुत जरूरी है चलिए इस तो बाद नंबर पहला आ गया नंबर दो दे विच आपका कह सकते हैं कि साधे कोड़े केड़ा आएगा आईसो स्केल ट्राइंगल आएगा आईसो स्केल बाद आएगा उर आजएगा और वाड़ा साधे कोड़े कड़ा आ चुका है आईसो स्केल ट्राइंगल आचो है जिसनो केड़े कि संद्वी भाहु तिरभूज कहा जानद संद्वी बाहु तिरभूज ठीक है अपनी पञ्याबी पाश आ दे विचता बहुत सारे मुंदे बाहूर त्रिबूज कवाय क्या जंदा है यह भी तुसी याद रखना है और चोथा आपका कह सकते हैं कि साधे कोड़े किड़ा होएगा राइट एंगल ट्राइंगल होएगा चलिए राइट एंगल ट्राइंगल होएगा दोस्तों तो हाड़ी ही डिमांड ते मैं बेसिक तो याद रखना है हूडद देखो एक पहला सवाल होँगां पहला सवाल पर कवर कर दे हैं कि साधे कोड़े अगर मैं एक्विलेटर Haitresh Claycki लिखा हम यह बराबर होन गिया, what we can say कि एक closed figure which is bounded by three side, it is called a triangle and we can say it's all the lengths are equal in length and each of its angle is of 60 degree, मतलब कि आपा कह सकते हैं, इदा हर एक कोना किने किने degree दा होईगा, 60 degree दा कोना होईगा, ठीक है, होना आपा इदा कह सकते हैं कि angle A plus angle B plus angle C is equal 180 है, आपा इदा भी कह सकते हैं, angle A is equal angle B, आथे is equal angle C, आपा कह सकते हैं, 180 degree दी बजाए, अई थे आपा instead of 160 degree आपा इना नों कमागे, क्योंकि 180 तेना दा सम होएगा, इस चीज़ याद रख्यो, होना आपा A भी कह सकते हैं, मेरे प्यारे दोस्तों, कि A B equal B C, आपा की कमागे, सीख मतलब की है, कि मतलब A है, कि अगर साधे कोड़े A हे 4 cm है, ता मेरे प्यारे दोस्तों, अभी 4 cm होएगा, और A B 4 cm होएगी, जनरलीस आनों पता लाग गया, दिखो 2 चीज़ आए, 2 चीज़ आए, कि तुसी सब तो पहला आपा देखो cover कर देए, अकसर बार आपा कोई building बनो आपा canopy बनोने है, एक तो डिफरेंस आनों दो चीज़ा ना पता लगेगा, सब तो पहला छेत्रफल है, छेत्रफल जेको की हुंदा है, एरिया की हुंदा है, आपा आम जी पाशादे वीच समझांगे, मैं तो नो फेर तो वापस चीज़ां समझांगा, कि कोई भी समतल आक कर लिए है, एक चीज़ की हुंदी है, यह फर्स हुंदा है, लाइक आपेसे नो केने है, छेत्रफल हो गया, ठीक है, और दूजी चीज हुंदी है, कि परिमाप कहता है, आपा पैरामिटर है, पैरामिटर है, जनल ली अपा कितना समझ सकते हैं, कि जिडियां ओधियां साइ ठीक है, होन देखो, जनल ली जे, आपा इथे एरिया दी गल करांगे, तो एरिया भी कवर करांगे, लेकिन आपा इथे गल कर दें, पैरामिटर दी, तो आप यह कह सकते हैं, कि साम उप साइड में क्या, जिमें, ए, बी, प्लस, बी, सी, प्लस की होजेगा, सी, ए, चलिए, मेरा कंसेप्ट समझ आ गया, तो प्लीज तुसी कमेंट से लिख दो, आहो, सानू समझ आ चुके है, मेरी प्यारे मित्रों, तो नमे एक चीज होर दस दे, ट्रेंगल दी प्रोपर्टी, अगर आपा करनी है, तो आपा करांगे, जमेटरी दे अंदर, जमेटरी दे, प्रोप समझ आएगा, तो सानू जनरली इभी जनरनों मिलेगा, किसले बस की कुछ होईगा, ठीक है, होन जी अपर गल कर दे, सब तो पहले ट्रेंगल, एक्विलेटर ट्रेंगल दा एरिये दी, तो अप एरिये बास दी एर लिखांगे, तो रूट 3 अपान 4 इंटू की होईगा, त तो से हमेशा लिए मेंनों काऊंगे, कि सर यसी यदा रूल समझ चुके है, ठीक है, दो चीज आए, पहले चीज ए हैगी है, कि सानू इननिया साइट्स जो दे रखी है, एदे वरे मां अलड़ी समझा चुके है, बट फिर भी मैं तो नों समझा देना चौना है, कि अगर आ क्यों होएगा, क्योंकि क्यों होएगा एए, जनरली एक्स करके होएगा, क्योंकि इस आल दा साइड्स आर इक्वल इन लेंथ, जे आपा इस ट्राइंगल नो थोड़ा जापा प्रोपर्टी चेक करना वासती, इदिछ आपा परपेंडिकुलर ले ले लेने, जिस दा नाम परख देने D, आपा कह सकते हैं कि A D परपेंडिकुलर केड़ी ते है, B C ते है, मेरे पैरे दोस्तों, B अते C तक टोटल A है, तो A अत B अते D किना होएगा, तो इदा अदा होजेगा, और हाफ होजेगा, तब A बटा 2 कह सकते हैं, और A बटा 2 कह सकते हैं, कोई दिक्कत नह दिवेचे तोसी BD दी गाल करोंगे, तो A बटा 2 है, चै तोसी अते D सी बराबर करोंगे, ताद भी तो अदे कोड़ी A बटा 2 ही होएगा, चलिए, इस कंसेप्ट मों थोड़ा जा, अगर मैं इसनों हाइड करके, और तो इसे कोश्चन ते में कोश्चन कवर कराना चामाग यह मेरे कोड आज़्टा करके की एक राइट अंगल टरेंगल है, बेसिकली राइट अंगल टरेंगल वारे में पहला मी तो लोगं समझा चोके हैं, इन फेक्ट में पहतों फिर समझा दननैं, राइट अंगल टरेंगल उसनु नहीं क्या जाना yapmış यह नहीं हमेशा जीदा एक एंगल नबे डिग्रीदा है, बट ओदे नाल ये भी हुंदा है, कि सानो जानना पएगा कि नबे डिग्रीदा एंगल केड़ा होईगा, जित्थे दो आकरतियां, दो आकरतियां बिल्कुल अगर टाच कर दिया है, और बिल्कुल दोनों एक दूसरी दे स्थिर स्तंब है, उन आपके कमांगे, उन्चाई कह सकते हैं, लंब कह सकते हैं, इन्हों आपके कमांगे, परपेंडिकुलर, ठीक है, इस तो बाद नीचे की होईगा, बेस, बेस मतलब अधार है, चलिए, राइट एंगल ट्रेंगल दी की प्रोपर्टी हों दिया, प्रोपर्टी वास्ते जी आ आपके करांगे, तो सानु एचीज फाइंड आउट नतीजे ती निकलांगे, कि राइट एंगल ट्रेंगल आपके उसनु कहने है, जिस दे हाइपोटैंइस दा स्केर याद रखो कि हाइपोटैंइस दे स्केर दे बराबर, उदा बेस दा स्केर प्लस उदे होना लाजमी है, क्लियर रहे थो तक कोई दिक्कत नहीं है, चलिए सारे स्टुडेंट्स प्लीस मेंनों दस दो, हुन जनरली आप दुजी गल कर दे हैं, दुजी गल ये कर दे हैं, कि प्यारी मित्रों तुसी ए भी याद रखना है, कि जदों भी राइट ट्रेंगल ट्रें करनी है, तो ताद हमेशा ओथे केडार लगेगा रूल, ओथे हमेशा की लगेगा पाइथा गौरस लगेगा, की लगेगा पाइथा गौरस थियोरम इंप्लीमेंट होएगी, और पाइथा गौरस की हुन दिये, पाइथा गौरस हुन दिये, कि हाइपो टैनिस दा स्केर प्लस थाधे कोडे परपेंडी कुलर स्केर होएगा, अगर जनली में गल करा जनली में एक्जाम्पल दे तौरते गल करा जे में कमा कि प्हारी मित्रों मेरे कोडे यह वाड़ा 8 cm है , यह वाड़ा 6 cm दसो हाइपो टैनिस किनना होएगा तुसी की करोंगे तुसी ए लिखोंगे कि सर हाइपो टैनी से नूँ असी एक वरी X स्केर मान लिए बे सेदा आठदा स्केर सीगा ठीक है और ए वड़ा सी छेदा स्केर कर दने है होना अपने अगर ब्रैकेट ओपन करेंगे X स्केर है उसी फेना चौल आपने अब आठदा सामने वाले रिखोंगे इस आपने आणसेर इक पनी आठ cambio किना है नहीं तुसी बस्केर स्केर यह भी कह सकते हैं कि अगर इसनों इंप्लिमेंट करदा तुसी कह सकते हूं कि एक्सदा स्केर करोंगे तो अड़े कोड़े 100 होजेगा 100 बराबर 100 होएगा यह डेफिनेटली अपने कोड़े राइट अंगल ट्राइंगल डिजरव करदाया यह दी बैस्ट प्रोपर्टी है अगर एक सेकेंडली अपा इस पूरी एक्विलिटल ट्राइंगल दे फॉर्मूले नो अपा समझन दी कोशिश करदे हैं तक कि तुसी एक्विल दे अंदर जरूरी नहीं कि एक को मैंथरती कंसेप्ट करना दोती भी कर सकते हो तुसी लिखा ट्राइंगल एडी बी अगर तोड़े कोड़े राइट अंगल है तो राइट अंगल दे समझन तोड़े कोड़े हाइपोटैनिस हो गया चलिए आपा इती लिखांगे हाइपोटैनिस दा स्केर है अइती लिखांगे आपा बेज दा स्केर है प्लस आपा प्रपेंडिकुलर दा स्केर लिख लेने है कोई दिक्कत नहीं है चलिए कोई दिक्कत नहीं सारे बच्चे में समझ आ गया थो ता हाइपोटैनिस आडेकुल की ता a square है, a हो जेगा a square और बटा किना हो जेगा 4 प्लस हाड़े कोड़े h मतलब हाइट दा square हो गया, जिए अपा height नू एच लिखांगे कि और h square is equal की हो जेगा a square minus किना हो जेगा a square बटा किना हो जेगा 4, होना अगर अगर इन्हों लिखांगे कि a square is equal ता a square upon 1 total किना हो जेगा 4 a square minus a square बटा किना हो जेगा 4 हो जेगा, मेरी प्यारे मित्रों आपा लिख सकते हैं कि h square is equal total किना हो गया, 3 a square upon 4 हो गया, होना अगर ब्रेकिट चुब बार कड़ांगे तो आपा लिखांगे h is equal की हो जेगा माफ करना जरा, equilateral triangle the height find करनी होगी, note down कर लो सारे students please note down जरूर करेो इसनो, ठीक है, properly यह सारी चिजन समझा माँगा मैं थो नो कि हमेशा equilateral triangle देवेच, note रखियो कि equilateral triangle देवेच, अगर तुसी height थो नो पुछया जानदा है तुसी root 3 upon 2 into A लिख दोंगे, clear है, this is the first formula, चलिए दोस्तो दुझे तरीके न अगर मैं same triangle दी विचो इथो भी find out करांगा तो टोटल एने किनी जगा कवर कीती, एने किनी जगा करती, दोना नो तुसी की कर दोंगे, add कर दोंगे, की कर दोंगे, दोना नो तुसी add कर दोंगे, अप एथों ही एदा rule बनावाँगे, please सारे concept नो समझते चलना है, ठीक है, वापस तो में चीजना सारी improvement करा माँगा थो अपना topic चल रहा है कि एथे area, देखो height ता तुसी एथे लिख लोंगे, बट मैं एथे area किता समझा रहे हैं, देखो किसे भी triangle area की होंदा है, 1 by 2 base into height होंदा है, तुसी लिख्या 1 by 2, base एदा की है, base यानी a बटा 2 है, height किना आ गया, root 3 by 2 into a आएगा, हुन देखो, generally मैं एक triangle लिखे है, एक triangle a हो गया, और एक triangle a हो गया, total 2 triangle हो गया, तुसी एथे की लिखोंगे, into 2 लिख दो, into 2 लिख दो, 2 नर 2 cancel हो गया, देखो, a एदा, a नर multiply की तद a square हो गया, root 3 रहेगा, और 2 दूनी किना हो गया, 4 हो गया, आ लो जी, प्यारे मित्रों, एदा करके मैं हर एक ता सो गला दी, एक गला है, कि मैच देवेच ट्रिक की होंदी है, मैच ट्रिक ए होंदी है, कि हमेशा वड़े तो वड़े सवाल नो, कट तो कट वेल्यू दे अंदर, find out करके हो दा answer दे देना, देखो, exam दे अंदर बहतर ए होंदा है, कि तुसी प्रोपर explanation नहीं देना, 10 द देखो, height करनी है, तो की लिखांगे, root 3 by 2, into अपर की लिखांगे, area की होंदा है, root 3 upon 4, into की होएगा, side 10 के area, या a 10 के area कर दो, doesn't matter, अगर सानू, मैथनू की दसांगा, कि अगर सानू height given है, और equilator triangle, side find करनी है, तो तुसी इन उल्टा कर दोंगे, 2 बटा 3 है, और a 12 आजेग तो into की कर दोंगे, तो उसी इते height कर दोंगे, समझ आ गया, कोई दिक्कट नहीं है, चलिए, very good, बहुत अच्छा है, शाबाश, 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 good, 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 चलिए, एक चीज होर नोट कर देए, इस तो बाद पंजबे नंबर दा topic आजनद है, इते ही, कि अ ठीक है, जिमें कि आपम बाइदवे एदा करके देता, और एवड़ा देता, और एदा करके देता, एपर परपेंडिकूलर होगे नेचा, आपर D नाम रख दिए, E रख दिए, इंदा F रख दिए, basically A साधे कोड़ी जड़ी परपेंडिकूलर नहीं दे, ठीक है, ट्रैंगल दा, area की होएगा, ठीक है, area की होएगा, तो तुसी है याद रखना है, sum of its, sum of its परपेंडिकूलर, ठीक है, तुसी रिखना है, sum of its, P4 पर पपेंडिकूलर पपना लिख लिए हो, ठीक है इधा, square कर कर दांगे और अपन अपन की कर देना है रूट 3 कर देना है ठीक है यह तुसी याद रख लियो याद रख यो गाइस बहुत इंपोर्टेंट है अगर सानू एक्जाम दे अंदर एक्विलिटल ट्राइंगल दे अंदर अगर सानू हाइट गिवन है स्पोज अगर हाइट आप मालो इट इस गुड अठ लेलन है ठीक है तो तुसी यह दसो कि एक्विलिटल ट्राइंगल दा एरिया किना हुएगा मेरे प्यारे मित्रो पहला तरीका आपने कोड़े की है कि मैं अगर इसनो प्रोपरली एंद दसांगा कि मैं क्या कि मेरे कोड़े A, B, C, D, ABC एक ट्राइं साइड तर साइड इकुड है नहीं तो आप पहला साइड फाइंड करांगे फिर मैं तो नो अंत वेचे दी ट्रिक दसांगा तुसी कोओंगे वाके सारी चिजां दामदार ने शांदार ने तमाकेदार ने ठीक है चलिए सब तो पहला आप इस लिखांगे कि हाइट ओफ इ कोई दिक्कत निया सारे स्टूडेंटस नो समझ आ गया चलिए अगर पहला इक काम कर दें मैं थोड़ा या मोडिफाई कर दान तो कोई इशू नहीं होगा एदधा लिख दने आठ रूट तेन लिख दने जिसकर कि कोश्चन थोड़ा इजी हो जगा रूट 3 ना रूट 3 इस पर्टिकुल कोश्चन दा एरिया आ जाएगा मेरी कंसेप्ट नूँ समझ कर रहे हूँ देखो इसे चीज नूँ मैं खतम कर दाँगा कि जदों भी थोनू नोट कर लो तो उसी पंजाबी चलिख लो बागडी हिंदी हरे आणवी जड़ी मर्जी पास चलिख लो कि जदों भी थोनू एक्विलेटल ट्राइंगल दी हाइट दिती होवे और एक्विलेटल ट्राइंगल चा तुसे एरिया फाइंड करना है तुसी की करूगे कि हाइट गिवन होवे तुसी एथे हाइट दा स्केर कर दो और अपां दे विच रूट तेन ला दो तो अड़ा आसर चाडा मारदा आज़ेगा अलो जी अगर हाइट दीकाल करिए तो साध्य कोडे किन्नी सी 8 चलिए 8 साध्य कोडे गिवें सी सानू पर्टिकुल कॉश्चन दे वेच शानू 8 रूट 3 गिवन सी ना 8 रूट 3 तो 8 रूट 3 आपकी करदांगे स्केर करदांगे और अपॉंच आप रूट 3 लादांगे देखो 8 दा किन्ना आजेगा 8 इंटू 8 आजेगा रूट दा 3 हट जेगा और अपॉंच दे विच साध्य कोडे रूट 3 लग जेगा और अपॉंच 3 3 3 3 कैंसल हो जेगा तो इट मीन्स है कि चौंट रूट 10 सम्थिंग नीर बाउट अपना अंसर इनना आजेगा तो देखोड़ कोड़ बहुत अच्छा ऑप्शन होईगा तुस्ति इद्दा भी आंसर कर सकते हों अते तुसी इददा भी आंसर कर सकते हो इस आउल डिपेंड ओन यू तूहाद डेटर डिपेंड करेगा तुसी किदधा अधा अंसर टिक करना चाहूंगे ठीके समझ आ गया सब कुछ समझ आ गया तह प्लीज एक बरी कमेंट से लिख दो सर आहो समझ आ चुक है ठीक है चलिए आपा हुन दो चार क्वेस्टन करांगे एक वी लिटल ट्रेंगल ते तद आपानों कंसेप्ट हो अच्छे त्रीके ना कवर होगा तो चलो गाइस हुन आपा डा लेंथ इन संटीमेट्र फीयदी ऑफ अफ रजए पारेंगल के वी लेंदेंटस ढेंब से इस मीडशनागा तो चौना है कि जिनने भी एकाम्स का नेहें पारवास्ति मुखनी अंसर ता और जिन्दगी पारवासिती मुखलान इंसर तो यी दे सब दे हुआए जाद अगला कोशिन करते हैं एरिया ओफ एकुलिट्र ट्राइंगल इस फोर हंडडर रूट थी सेंटीमेटर स्क्वेर पैरामेटर इदा फाइंड करना है जे साधे कोड़ पाइंड एरिया और इस फोर हंडर रूट 3 इस फोर हंडर रूट 3 इस फोर हंडर लूट 3 इस वेल रूट 6 साधे कोड़ होडिया रूट ना रूट की हो ज़ेगा cancels हो जगा बाकी अपा वेल्यून nahi सकतें तो इत रूटे हो जेगा 400 cross multiply 4 is equal इत इत रूट की हो जगा side square हो सबस्केयर हो जगा सो एकज आप सबस्केट्ट जटावांगे तो इस सारी सारी वेल्यू कादे चाज़ेगी route चाज़ेगी रूट चाज़ेगी तो आप इति लिख सकते हैं साइड ता 400 मतलब किना हो गया 20 अथे 14 किना हो गया 2 so we can say that कि 4 is equal कि दे हो जेगा साइड ता इति पर्टिकूल कोश्चन दी विच ए हो गया किस ट्राइंगल दी साइड किनी है चाडी है अगर 40 है गया साइड तो you know very well कि कि किसे भी एक्विलिटल ट्राइंगल दे बल्कि पैरामिटर होंदा हो 3 इंटू साइड भी कर सकते हो और तो उसी इद्धा भी कर सकते हो भी जे 40 सेंटिमेटर 40 सेंटिमेटर 40 सेंटर मतलब sum of the 3 साइड तो 40 इंटू 10 120 V मेटर विल भी आंसर हो जेगा कोई दिक्कत नहीं है सारे नो जे एक पर्टिकूर कोश्चन समझ आ चुक है तब प्लीज तुसी लाइक और शेर करना नहीं पूलना ठीक है चलिए अगला कोश्चन में था नो एक होर पुछांगा कोश्चन नमर तीजा सिगा जो कि प्रिविएस एर पेपर चाय सिगा कि एक्विलेटल ट्राइंगल है इस हाइट इस एक्विलेटल ट्राइंगल दी हाइट के नहीं 15 cm है तब तुसी इदा की फाइंड करना एरिया फाइंड करना है तद आपकी फाइंड करना है देखो एरिया फाइंड करन दे दो तरीके है पहला तरीका दूसरा तरीका it's all depend on you guys वापस तो दसाँगा सारे methods तो अड़ेते depend कर दे तुसी की कर सकते हो ओही दो method तुसी implement कर सकते हो height थे given area तुसी find करोंगे तथ उन्हों की करना पहेगा height 10 square is upon root 3 करना पहेगा मतलब यह हो गया 15 10 square root 3 करोंगे तो लगबग लगबग 250 root 3 answer आजेगा जे तुसी यह भी कर सकते हो root 3 तुसी हटोना आया तो 250 root 3 आजेगा और into root 3 और root 3 करोंगे ठीक है 250 into root 3 upon 3 हो जेगा cancel करोंगे तो 75-75 root 3 भी तुसे इदा answer ला सकते हो यह भी answer ला सकते हो मेरा method जे समझ आया है प्लीस मेनों like और share करना इस particular session नों नहीं पुलना अगर एसे question नों अपा procedure method ना कर दे ता बहुर सारा time लगना सिगा ठीक है ओलड़ी procedure method नों में 10 चुके है सो अपा procedure method ते अपना time waste बिलकुल भी नहीं करना है चलिए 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 शाबाश वेरी गुड बहुत अच्छे है सारे students नों प्लीस थामने लूपर करके दसदो मेनों जेतों नों question मेरा समझ आ रहे है ता थामने लूपर करके प्लीस मेनों दसे हो कि हाँ जी सार नों particular question समझ आ चुके है तद ही मेनों idea होएगा कि सारे students नो मेरे दुबरा जो किन्ने भी questions करवाए जा रहे है आखर उननों समझ आ रहे है ठीक है चलिए अगला question है question number पंजवा है ठीक है पंजवा question है गया कि कोई भी अपने कोई ट्राइंगल है और उदा जो मैं कह सकते है कि parameter है ओह एरिया दा तिन गुण है parameter is हाँ जी तुसी note कर सकते हो parameter is three times three times of its area ठीक है इदे area दा तिन गुण है तता तुसी दसो कि side of a triangle चलिए side of a triangle की होएगा यह मैं तो आनों वे से basic concept करवा रहे है कोई ज्यादा मैं तो आनों tough नहीं करावाँगा सब तो पहला basic सानों समझना लाजमी है देखो particular question दी विच की है अपा ए मनागे कि साड़े कोड़े यह जो triangle है ना यही side की है x i x x है चलिए होण आपा इदा parameter find कर दे अपा इदा parameter मतलब इदा परिमाब find कर दे तो आपा की लिख दे 3 into side लिख दे ना यही लिख दे 3 into side लिख दे होण साड़े कोड़े side की given है side साड़े कोड़े 3 given x given है चलिए और अगर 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 इदा ar means area find कर दे तो आपा लिख दे root 3 upon 4 into आपा की कर दे guys एथे side scale कर दे चलिए होण आपन गिवन ए है गाए कि जो इदा parameter है वो तिन गुणा है इदे area नड़ो तो area मतलब इदा की होजेगा area guys की होजेगा दा root 3 upon 4 और into साड़े कोड़े की है side दा scale है side दा scale है तो definitely तुसी इस गल नों भी समझ देओ कि a value थोड़े बराबर की दे बराबर होजेगी root 3 दे बराबर होजेगी होण तुसी अगर cross root 3 नो root 3 ना multiply करांगे तो definitely आए कि value खतम होजेगी तो 3 x is equal 3 होजेगा और एथे थोड़े कोड़े side गिवन है जो तो नों हर paper देवेचे सवाल पुछे जाणगे question ही सिगा कि किसे भी equilateral triangle दे triangle दा जो even की मैं कह सकते हैं कि जो parameter है parameter दी value या parameter दा मान है तिन गुणा है गए किसे भी छितर फलतों area नडो तिन गुणा जादा है ठीक है चलिए अगला question है next question very well बहुत अच्छे करोंगे अगला question छेवा question है कि अगर सानू side of equilateral triangle अगर 6 cm गिवन है तो फटा फट दसो कि equilateral triangle the area किना होएगा come on guys quickly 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 यार जल्दी फटा फट करो अलांकि तुसे area नू 4.333 दे into तुसे side square दी equal भी कर सकते हैं तो अगर आंसर आजेगा ठीक है तद भी तो अगर आंसर आजेगा method बहुत सार है अपने कोड़े methods दी कोई कमीनी है प्रपूर method पहे है चलिए गान quick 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 शाबाश शाबाश root 3 upon 4 into key होजेगा side the square होजेगा root 3 upon 4 into 6 into 6 होजेगा एथे तुसी 3 लिखोंगे 2 लिखोंगे 3 लिखोंगे I mean कि तुसी 9 root 3 will be answer quick very good बहुत अच्छे है शाबाश शाबाश भी come on come on come on very good बहुत अच्छे है चलिए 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 very good बहुत अच्छे है शाबाश अगला question है question number है सत्मा अपनों क्या जन्द है कि area of area of an equilateral triangle short लिखांगा मैं ठीक है 4 root 3 cm square दसो भी एदी side कि नहीं होगी चलिए side of an equilateral triangle come on guys side दसो कि नहीं है फटाफट सारे students दसो यार सादा base मजबूत होना बहुत जरूरी है ठीक है सब कुछ थोनों बिलकुल एक systematically तरीकी नट वर्क करवाया जाएगा दनी है कि आपा beginning ची सारे question चोक के लियांदे question solve कराते तह तुसे किती भी कर सकते हो यार base बढ़ना बहुत जरूरी है particular question दे नट कवर करांगे ठीक है तब basically तुसे key find out करनी है थे side find out करनी है चलिए quick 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 very good आपा इथी की लिखांगे कि area of an equilateral triangle is equal आपा लिखांगे root 3 upon 4 into key होजेगा side the square होजेगा ठीक है सानु एथे already area root 3 upon 4 upon root 3 given है और 3 upon 4 into key होजेगा side the square जिदो तुसी cross multiply करोंगे तो value खतम होजेगी 4 नो 4 ना multiply करोंगे 6 होजेगा या तुसी 4 ही रख सकते हो ठीक है और side the square होजेगा ठीक है guys अगर side नो solve करोंगे तो a value value तो अड़े कोड़े कादी चाजेगी root चाजेगी तो side is equal तो अड़े कोड़े 4 cm will be answer होजेगा clear है कोई दिक्कत नी 4 cm जिनने स्टूदेंट्स ता answer रहे है बहुत अच्छा है very good very good quickly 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 फटाफट कर दो अंसर बिल्कुल बिल्कुल अगला सवाल है अथमा नंबर सवाल हुनी मैं तो अनु सारे concept कराई है कि concept देएगी सवाल मेरा सवाल मेरा एक्विलेटरल ट्राइंगल एक्विलेटरल ट्राइंगल ठीक है and इट्स प्रपेंडिकूलर ओन इट्स साइड या दाइमेंशन्स ओफ डाइमेंशन्स ओफ इट्स प्रपेंडिकूलर ठीक है 3 cm डैश 4 cm डैश 5 cm तो find the area of area of an equilateral triangle एक्विलेटरल ट्राइंगल इस सवाल में थो नो जस्ट हुने ही थो नो example दस्यासीगा थो नो तुसी करना है चलिए मैं देखना चोना भी किन्ने ज्यादा intelligent students मेरे particular session दे बिच बैठे हुए यार quickly बस तुमांड आदो कुछ भी मुश्कल नहीं है और सवाल कुछ भी मुश्कल नहीं है कुछ भी मुश्कल नहीं है मुश्कल है गया तो सिर्फ particular question दा method मुश्कल होएगा या जैसे अच्छे तरीके ना समझ रहे हूँ तुसी मेरी properly जिननी भी थो नो प्रिकेरिया आपने कोड़े BD हो गया A वड़ा BE हो गया और A वड़ा आपने कोड़े CF हो गया ठीक है जहें आपक करांगे कि B E दी length 4 cm है आते AD दी length 3 cm है आते साथे कोड़े CF दी length कि नहीं 5 cm है कम आन गाईस समझ आ गया है ना ठीक है होन तुसी की करना है थे होन तुसी पूरे दे पूरे triangle equilateral यानि ABC जो triangle ABC है एदा guys area find करना है देखो procedure की कहन दिये सवाल दी procedure ही कहन दिये कि सानु एक सवाल समझना पएगा जे दा center एह हो है पूरा method दसा लगबग तुसी कटो-कट मिन्नू इस particular question थे 10 minute लगण के समझाओन थी आपा यह काम कर दें इदी side X मन दें AVX मन दें और AVX मन दें X मन दें कोई दिक्कट नहीं है ठीक है होन आपा लिखांगे कि triangle अगर मैं AOB लेना है अगर मैं इत्थों triangle में AOB लेना पहेगा A बढ़ा सब तो पहले triangle लबाँगे AOB the area ठीक है मैं अचे लेना है area of area plus triangle की होजेगा की BOC होजेगा देखो इत्थों BOC होजेगा AOC होजेगा ठीक है and plus triangle की होजेगा triangle area of OAC is equal to triangle of ABC दे बराबर होईगा होन आपा की लिखांगे एत्थी लिखांगे 1 by 2 और एत्थी की होजेगा base into height plus 1 by 2 base into height plus 1 by 2 base into की होजेगा height is equal साड़े कोड़े की है root 3 upon 4 into side स्केर होजेगा समझ आ गया मेरे प्यारे मित्रो देखो सवाल समझना है बहुत interesting question है और थोनो इस साड़े कोड़े 3 cm है और एस साड़े कोड़े by the way 4 cm 3 cm और by the way इस साड़े कोड़े 5 cm सवाल समझना है फोकस करके अगर मैं इसनों लिखां कि 1 by 2 और 2 साड़े कोड़े अगर x है देखो ए वड़ा साड़े कोड़े ठीक है इस साड़े कोड़े अगर पाटीकोड देखो 3 by 2 3 by 2 टोटल ओवराल वैल्यू जो दो आपा खतम करांगे तो एंड विच साधे कोड़े पर्टीकूल कोश्चन दे इक्वल साधे कोड़े वैल्यू बचेगी जो X is equal साधे कोड़े चोवी बटा रूट 3 is equal मैं कह सकते हैं भी यहनों आपा कैंसल करलांगे चोवी बटा रूट 3 into रूट 3 by रूट 3 होजेगा ता चोवी इन्टू रूट 3 बटे तिन हो जाणगे तो आप इन्हों कैसल करांगे तो एट रूट 3 तुसी अंसर दा निकाल साकते हो होन बेसिकली की है होन बेसिकली कदियर 4 आपा है कह सकते हैं कि रूट 3 by 4 into side साधे कोड़े 8 रूट तेनना गया और 20 साधे कोड़े 8 रूट तेनना गया एदना कैंसल करांगे तो दो आ गया फटाफर ट्रिक लिखो फटाफर ट्रिक लिखो सारे स्टूडेंट्स ठीक है एन्हों ट्रिक अपने बैग विच पालो यार अपने फोन्च सेव कर लो ता नो मैं की दस्या सिगा कि जदों भी तुसे एक्विलेटर ट्रेंगल दा एरिया फाइंड करना है और ओधे किसे भ तो मैं इती लिखांगा तिन प्लस चार प्लस पंच दापा करदांगे स्केयर और अपन दे विच रूट थ्री टोटल किन्ने हो गया अपने कोड़े साथ पंच बाराना स्केयर होंदा है 144 अपन रूट थ्री है और इस नो एदे बराबर किमे करोंगे तुसे इदे एक्वल आपन रूट थ्री हागया और अपन रूट थ्री है गई और अपन रूट थ्री हो जागए चलिए 144 ऐन टू तो अटे कोड़े रूट थ्री और अपन तेन प्लीज मैक्सिमम मैक्सिमम आपां लगबग बारा सो तेरा सो क्वेशन कवर करांगे पूरे पटवारी पेपर ली मैंशुरेशन चो तुहां कड़ दांगे दने क्वेशन दे याद करो ना मेरा टास्क है सिर्फ ठीक है यह बेसी कंसेप्ट सेगा आज दी पहली क्लास हीगी इदा ही कल मेल दे हैं फिर आपां तुमा के दर सेशन लेके अगे पेच्छे टाइम हो जी बिल्कुल परिशान नहीं होना किसे ने ठीक है होन सी नेरिया ठादांगे तुमां ठादांगे जो भी तुस्ही कहना च्वह उसी कहा सक दे है इट्स ऑल डिपेंड on you ठीक है चलिए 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 बहुत अच्छे है विपकली गाई kilos क्वाल समच नहां benefici है सवाला दी वicz बहुँ सारा interest or ethno method मिलेगा कोई भी book follow कर सकते हूँ बहुस सारे students कह रहें किडे book follow करिए नच सरफिन कोई marginia book follow कर सकते हो ठीक है कोई marginia book follow कर सकते हो चली काम कर दें तु,' से telegram कोशे questions दिवाँगे ते उसरी practice कर सकते हो Thank you so much मेल दें दें छैद कल